हेलो फ्रेंड्स, मैं संजीव और आप सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और आज हम लोग फिर से डिस्कस करेंगे लेक्चर सेवन में ये क्लास टेंथ की मैथ, जिसमें हम लोग देख रहे थे चैप्टर टू और इसमें चल रहा था shapes and angles, आकृतियाँ और कोण, जो कि सी लेक्चर होगा, इसका पार्ट सी होगा। वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आंसर करेंगे आज हम लोग। और आज अभी देख रहे हैं आप आठ बजे, ठीक है। ये दोनों मीडियम के बच्चों के लिए, हिंदी और इंग्लिश दोनों के लिए है, ठीक है। तो चलिए खैर हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। जैसे देख पा रही है फर्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है। इसको ध्यान से समझना है आपको, तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। भले ही छोटा दिख रहा है लेकिन आते हैं ऐसे क्वेश्चन पेपर में, ठीक, बिल्कुल। चलिए देखिए क्वेश्चन फर्स्ट क्या कह रहा है आपका, draw an open and closed figure with three sides. कह रहा कि आपको थ्री साइड लेना है, यानी साइड कितनी लेनी है टोटल, थ्री लेनी है। और उसमें क्या करना है, उसी थ्री साइड से आपको एक बार क्लोज और एक बार ओपन, यानी ऐसे आपको फिगर ड्रा करना है जिसमें एक बार ओपन हो शेप और एक बार क्लोज हो। तो वेरी आसान है। देखो इसमें इसने देखो ये फर्स्ट साइड हो गई, ये सेकंड हो गई, ये थ्री हो गई, ठीक। इसने ऐसे बनाकर छोड़ दिया। तो ये देखो ओपन है, यहाँ से क्या है, ओपन है, खाली है तो ओपन है, ठीक। और ये देखो पैक है, फर्स्ट साइड, सेकंड और थर्ड। इससे क्या है कि ट्रायंगल बना दिया तो ये पैक हो गई, ठीक है। इसको क्लोज कहेंगे, यानी बंद आकृति कहेंगे, और इसको खुली आकृति कहेंगे, ठीक है। तो हम तीन भुजाओं से बना सकते हैं, ऐसे ही चार भुजाओं से भी आप बना सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल। तो खैर ये बहुत ज़्यादा आसान है, इसमें कोई ज़्यादा कुछ है नहीं। चलिए खैर आगे चलते हैं हम सेकंड नंबर क्वेश्चन में, ठीक है, बिल्कुल। जैसे आप देख पा रहे हैं सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, अपने परिवेश से ऐसी कोई तीन वस्तुओं के नाम बताना है जिसमें समकोण बन रहा हो, यानी कि राइट एंगल। क्या बन रहा हो, राइट एंगल बन रहा हो। हमने आपको पीछे पढ़ाया था राइट एंगल जो कि 90 डिग्री का होता है। कितने का होता है, 90 डिग्री का होता है। तो ऐसे आपको ऑब्जेक्ट बताना है, यानी कि वस्तुओं के नाम बताना है। आप दरवाज़ा देखिए भाई, दरवाज़ा ऐसे होता है, सीधा सीधा ऐसे लगा रहता है। तो देखो यहाँ पे 90 डिग्री बना रहा, क्या बना रहा, 90 डिग्री का कोण बना रहा, सही है। और यहाँ भी देखो 90 का बना रहा, यहाँ भी 90 का बना रहा, इधर भी 90 का बना रहा, ठीक है। तो सभी जगह 90 का बनाता है, तो दरवाज़ा भी क्या हो जाएगा, एक ऑब्जेक्ट हो जाएगा, यानी डोर, जो कि 90 डिग्री का बनाता है राइट एंगल। खिड़की में भी इसी तरह चारों कोने ऐसे रहते हैं, बिल्कुल, है ना, चौकोर रहता है, तो क्या हो जाएगा आपका, खिड़की भी 90 एंगल का बनाएगी कोण, ठीक है। आप खिड़की में देखेंगे अपने हाथ ऐसे ऐसे बना रहता है, इसमें 90 डिग्री देखो बन रहा है, ठीक है। तो 90 जो राइट एंगल होगा। ऐसे ही स्लेट आप देखते होगे, स्लेट वगैरह, ठीक। ऐसे ही लैपटॉप देख रहे हो जिसमें स्क्रीन आप देख रहे हो, स्क्रीन भी चारों तरफ से आपकी होती है चार साइड की, इसमें भी राइट एंगल बनता है आपका, सही है ना। तो कई सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं आपके। बुक्स हो सकती है आपकी, बुक्स का कवर पे देखो ऊपर का तो राइट एंगल वो भी बनाती हैं, है ना। वाइट बोर्ड देख सकते हो तो वो भी होता है, टेबल का शेप भी होता है। तो काफ़ी चीज़ें होती हैं जो कि आपका राइट एंगल बनाती हैं, यानी समकोण बनाता है, समकोण यानी नब्बे अंश का, ठीक है। तो इसमें आपको केवल ऑब्जेक्ट लिखना है, वस्तुओं के नाम लिखना है, ज़्यादा कुछ नहीं।
तीसरा नंबर क्वेश्चन आता है आपका, क्या आप जानते हैं कि समकोण का दोगुना कितने डिग्री के कोण के बराबर होगा? यानी कि do you know how many degree is the angle which is two times of a right angle. Right angle का डबल कह रहा, तो राइट एंगल अभी आपने देखा था 90 डिग्री को कहते हैं, और इसका डबल करेंगे तो कितना हो जाएगा, टू का मल्टीप्लाई टू जीरो जीरो हो जाएगा और टू नाइन जा एट्टीन हो जाएगा, यानी कि वन एट्टी आपका आ जाएगा। लेकिन आपको लिखना कैसे है, वर्डिंग में लिखना, we know that right angle measures 90, हमको पता है, हम जानते हैं कि 90 डिग्री का राइट एंगल होता है, ठीक है। So two times of a right angle, double करेंगे राइट एंगल का तो मल्टीप्लाई करके आपको रख देना है। तो ये वर्डिंग भी आपके लिए ज़रूरी होता है, ठीक है, वर्डिंग आपको करना, बाकी हमने एक्सप्लेन कर दिया है कि कैसे आया है, ठीक है। बिल्कुल हिंदी वाले भी लिख लेंगे, हम जानते हैं कि समकोण 90 के बराबर होता है, तो समकोण का दोगुना करेंगे तो 90 में दो का गुणा कर देंगे, ठीक है। बाकी कुछ इसमें खास ज़्यादा नहीं है, इसको आपको लिख लेना है। चौथा नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, करा छह भुजाओं की ऐसी आकृति बनाइए जिसके कोई दो कोण समकोण कम से कम हो, यानी कि कम से कम दो कोण समकोण होने चाहिए, 90 के होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, सम, दो समकोण से कम हो, यानी कि 90 से कम होने चाहिए, दो एंगल ऐसे बनाना है जो 90 से कम हो। ऐसे यहाँ दिया है draw a six sided figure in which any two angles are less than right angle, यानी राइट एंगल से कम होना चाहिए और उसकी फिगर की साइज यानी कि आकृति की साइज और साइड कितनी होनी चाहिए, भुजा छः भुजा होनी चाहिए, ठीक है, सिक्स होनी चाहिए। देख लेते हैं one two three four five and six, छः है। और देखो ये क्या है, ये आपका ऑब्ट्यूज एंगल ज़्यादा अधिक कोण है, ठीक है। ये भी देखो ऑब्ट्यूज एंगल अधिक कोण बन रहा है, यहाँ भी देखो 90 से ज़्यादा बन रहा है, यही 90 से दो कम बन रहे हैं ये वाले, ठीक है, ये 90 से कम बन रहे हैं। अगर ये, ये है 90 का, अगर इससे ज़्यादा करोगे तो ये 90 से ज़्यादा हो जाएगा, और 90 से कम करना है तो आपको थोड़ा सा कम करना पड़ेगा, समझ रहे हो। तो इसीलिए 90 से कम है, दो एंगल आपके 90 से कम है, यानी कि 90 से कम है, समकोण से कम है राइट एंगल से, ठीक है। तो ऐसे आपको चित्र बना के जाना है, ठीक है, इनको बना लेना चित्र इसमें, ठीक, बिल्कुल यही आंसर लिख लेना है जो इसमें दिया गया है, बाकी मैं समझा दिया हूँ। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन आपका है, देखिए यहाँ पे घड़ी में तीन बजे तीन बजे घंटे और मिनट की सुइयों के बीच कौन सा कोण बनता है। आपको पता है, आप लोग घड़ी कभी ना कभी बनाए होंगे, है ना। चलिए खैर आपको हम दिखा देते हैं, ठीक, बिल्कुल। चलिए मैंने घड़ी यहाँ पे ले लिया है, ठीक है, इसको बना लेते हैं हम लोग घड़ी यहाँ पास, तो ये बन जाएगा आपका। देखो सबसे ऊपर रहता है बारह बजते हैं ट्वेल्व, नीचे रहता है उसका जस्ट अपोजिट सिक्स होता है, इधर क्या होता है थ्री होता है, इधर होता है नाइन, ठीक, और यहाँ बीच में सेंटर होता है। बाकी आप यहाँ पे भर सकते हैं दूसरे इन्हीं के सेम सेम डिफरेंस में, वन टू, इधर फोर फाइव, इधर सेवन एट, इधर आपका टेन इलेवन, ठीक, ये हो गया आपका टोटल। अब इसमें देखेंगे कि हमको कितने बजाना है, तीन बजे। तीन बजे कब बजता है, जब आपकी घंटे वाली सुई तीन पर हो, ठीक, अब मिनट वाली सुई क्या हो, बारह पर हो, ठीक है, तब जाके तीन बजते हैं आपके। तो देखो यहाँ पे कितने डिग्री का बनना है, देखो सीधा बनना है, यानी नाइन्टी डिग्री बनना है। कितना बन रहा है, नाइन्टी डिग्री का बनना भाई, ठीक। तो कितने का बनेगा, नाइन्टी। तो घड़ी में तीन बजे घंटे और मिनट के सुइयों के बीच आकृति में कितने का बनेगा, नब्बे का कोण बनेगा। देखो बना दिया गया है, ठीक है, आप यहाँ पे लिख भी सकते हैं नाइन्टी डिग्री, ठीक है, बिल्कुल। तो right angle is formed between the hours and the minute hands of a clock at three o'clock as so as, ये फिगर में शो कर दिया है नाइन्टी डिग्री का, ठीक है, तो नाइन्टी डिग्री बना रहा, ठीक है, यस। तो ये चीज़ हो गया। आगे चलते हैं हम लोग, देखते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन। ये सिक्स नंबर क्वेश्चन आता है, अंग्रेजी की कौन कौन से बड़े अक्षर समकोण बनाते हैं, यानी कि आपको अंग्रेजी के ए से लेकर के जेड तक ऐसे लेटर बताने हैं जिनमें समकोण कोण बनता है, एंगल राइट एंगल बनता है। क्या बनता है, राइट एंगल, यानी नाइन्टी डिग्री बनता है। कितने का, नाइन्टी डिग्री। तो आप देख रहे हो भाई ई, ई इसमें दिया गया है, ई में तो बिल्कुल ई में बनता है। देखो ई ऐसे सीधा होता है, तो ये देखो यहाँ से ये नाइन्टी बना रहा, इधर से भी नाइन्टी, मतलब ऐसे बन रहा है, आकृति की नहीं बन रही, यहाँ पे नीचे भी ऊपर भी बन रही है, तो ये नाइन्टी का बना रहा, नाइन्टी में ऐसे नब्बे का होता है सारा राइट एंगल। यफ में देखो, यफ में भी बना रहा है, ये देखो सीधा यहाँ पे नाइन्टी का बना रहा है। यच में देखो, यच अगर ऐसे करते हो तो ये देखो यहाँ पे नाइन्टी बना रहा है, यहाँ नाइन्टी बना रहा है, इधर नाइन्टी बना रहा है, इधर नाइन्टी, सभी जगह चार चार नाइन्टी बना रहा है। यल में तो डायरेक्ट बन रहा है, यल तो बिल्कुल नाइन्टी लग ही रहा है। टी में भी देखो नाइन्टी लग रहा है, ये देखो नाइन्टी दो दो बना रहा है, सही है ना। तो दो दो नाइन्टी यहाँ पे आता है। ऐसे ही आपको चित्र बनाने हैं, बताने हैं अक्षर, तो ये यही अक्षर हैं जो बड़े होते हैं। और दूसरी प्रकार की भी स्मॉल वाले लेटर नहीं चलेंगे, हाँ बड़े मतलब होता है कैपिटल लेटर। क्या कैपिटल लेटर पूछा है, देखो which capital letters of English alphabet makes right angle, right angle बनाना है। तो खैर ये आपका बन गया। चलिए खैर सेवन्थ नंबर क्वेश्चन में चलते हैं। सेवन्थ नंबर क्वेश्चन जो कह रहा है आपका यहाँ पास, ठीक है, सेवन्थ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। देखो दिया गया इसमें अंग्रेजी वर्णमाला के इन दो वर्ण को देखिए, इनमें किस वर्ण से ज़्यादा समकोण बनते दिख रहे हैं, यानी वर्ण कह रहा है अक्षर। Look at these two letters of English alphabet, in which of these alphabets more right angles are the there. ठीक है, तो इसमें करा दो दिए गए, देखो यस दिया गया है और यू दिया गया है, तो इसमें काउंट करना है किसमें ज़्यादा राइट एंगल है। तो चलिए काउंट करते हैं यस वाले में। देखो इसने काउंट किया, देखो एक यहाँ पे बना, एक यहाँ पास इस मोड़ पे बना, एक तीन इस मोड़ पे, चार इस पे, नहीं टोटल कितने बने हैं, चार बने हैं, सही है ना, बिल्कुल। कितने बन गए, चार बन गए हैं, क्लियर है, यस। तो यहाँ पे चार कोण आपके बन गए एंगल यहाँ पे, जो कि राइट एंगल है, सही है, बिल्कुल।
तो ये राइट एंगल आपके यहाँ पर बनकर तैयार हो गए। राइट एंगल बोले तो यानी कि 90 डिग्री, ठीक है, यानी समकोण कोण, ठीक है, बिल्कुल ये चीज़ कहा था बनने के लिए, तो यहाँ पे चार बन चुके हैं आपके। और इसमें देखेंगे यू में देखेंगे तो केवल दो ही मोड़ यहाँ पे मिल रहा था, यानी कि दो कोण बन रहे हैं राइट एंगल, ठीक, यस। तो ये आपके दो हैं, इसमें चार, तो सबसे ज़्यादा किसमें बन रहे हैं, यस में। तो यानी कि आप बता देंगे यहाँ पे कि in letter there are more right angles is S, यानी एस में आपके ज़्यादा बन रहे हैं, ठीक है, यस। तो यही चीज़ आपको इसमें लिख देना है। तो यहाँ पे काउंटिंग करना आपसे राइट एंगल और सभी angles आने चाहिए, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि राइट एंगल कौन कौन से होते हैं। एक जीरो एंगल हो जाएगा, एक एक्यूट एंगल हमने बताया है, एक राइट एंगल बताया ना है, एक आपको बताया गया है ऑब्ट्यूज एंगल बताया गया है, एक रिफ्लेक्स एंगल बताया गया है, एक आपको बताया गया होल नंबर, ठीक है। तो आपके सारे बताए गए, होल एंगल भी बताए गए हैं। तो आई होप कि आपको ये सारा समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो इसमें इतना ही है, ये आपका वेरी शॉर्ट था। अब हम लोग नेक्स्ट में करेंगे आपके शॉर्ट करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, कल हम लोग इसमें देखेंगे आगे का, ठीक है। चलिए ठीक है, सभी को bye bye and take care सभी को।